Hello and welcome back to let's grow up. फिर से एक बार आप सबको हिंदी चैनल में स्वागत करता हूं। तो आज का जो टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है, क्योंकि अब सब लोग अभी इंडिया में वंदे भारत के ऊपर बहुत ही मतलब एक अलग ही क्रेज़ है। अब इंडियन रेलवे में जहाँ पे भी है और अगर आप स्टूडेंट है, एक स्टूडेंट है, तो आपके लिए भी ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये जो मैंने बनाया बस आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये वंदे भारत का जो मॉडल है और इसमें हर टाइप का लर्निंग में आगे शेयर करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए शुरू करते हैं आज के थोड़ा टॉपिक, एक फर्स्ट लेसन फर्स्ट सेशन जो कि मैं हिंदी में अपलोड कर रहा हूँ बिफोर इंग्लिश चैनल। तो let's grow up English जो चैनल है वहाँ पे भी आएगा और हिंदी में आज पहला पहला सेशन इसमें अपलोड कर रहा हूँ, आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो आपका कमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। देखिए वंदे भारत में टोटल नंबर ऑफ 16 कोच दिखाई देता है और उनमें से यहाँ पे नंबर ऑफ थ्री थ्री कोच मैंने अभी तक बनाया। इतना दिन से मैंने मेहनत करके अभी तक थ्री नंबर ऑफ थ्री कोचेस मैंने बनाने की कोशिश किया बस। तो इसमें सबसे पहले पहला जो कोच है यहाँ पे देखिए, इसको बोलते हैं डीटीसी यानी ड्राइवर trailer coach, जहाँ पे ड्राइवर दिखाई देता है। हम लोग देखते देखते कि आगे जो ड्राइवर लोको पायलट होता है वो बैठते हैं यहाँ पे। और ये जो कोच है इसमें थोड़ा पैसेंजर के लिए भी जायगा दिया गया है, यानी स्पेस दिया गया है। देखिए यहाँ पे भी दो बोथ साइड में दो पैसेंजर के लिए डोर है और आ, आगे का जो पार्ट है, ये आगे का जो पार्ट है ना, ये पार्ट बस आ, कुछ कंपोनेंट्स है या इनसाइड में और कुछ ड्राइवर के लिए स्पेस और कुछ कंट्रोलर दिया गया है। एंड इसका टॉप व्यू में देखेंगे तो टॉप व्यू में एसी है एंड इसका जो वायरिंग सिस्टम है वो भी गया है, बोथ साइड में एसी दिया गया है, बोथ साइड में एसी है। एंड यहाँ पे जो बोगी यूज़ किया गया है बेसिकली जिसको बीओबीओ कहा जाता है, यानी दो एक्सेल यानी दो व्हील सेट असेंबली का जो बोगी है जिसको बीओबीओ कहा जाता है, और जहाँ पे थ्री व्हील सेट असेंबली हम लोग देखते हैं जिसको सीओसीओ यानी कोको भी कहा जाता है। तो अगर बोगी को देखेंगे तो बोगी में दो टाइप का सस्पेंशन सिस्टम यूज किया गया है, एक प्राइमरी और एक सेकेंडरी। सेकेंडरी सस्पेंशन सिस्टम में आपको ये एयर स्प्रिंग दिखाई देगा, ठीक है। उसके साथ साथ vertical damper and air damper, और जो प्राइमरी सस्पेंशन सिस्टम है उसके साथ और एक डैम्पर दे दिया गया है जिसको वर्टिकली डैम्पर भी कहा जाता है। उसके साथ व्हील के साथ देखिए डिस्क जो अटैच किया गया है एंड यहाँ पे ब्रेक कैलिपर और ब्रेक जो सिलेंडर होता है तो वो ये जो ब्रेक बोगी है बोगी के साथ हैंगिंग में मतलब यहाँ पे अटैच किया गया है। तो ये है इसका बोगी। बेसिकली बहुत ही छोटा सा मैंने टच किया क्योंकि 10 मिनट के अंदर वीडियो को कंप्लीट करेंगे, नहीं तो ज़्यादा लंबा हो जाएगा।
तो ये जो फर्स्ट कोच है इसको डीटीसी ड्राइवर trailer coach कहा जाता है। टोटल कोच देखेंगे तो 16 कोच है, उसको चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, four plus four plus four plus four यानी four plus four plus four plus four यानी 16। तो अगर किसी एक सीरीज को यानी फोर कोचेस को सीखेंगे तो एंटायर वंदे भारत का जो कोचेस है हर कोच में आ, मतलब जो लर्निंग है हर चीज़ हम लोग सीख जाएंगे इसमें। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने तीन कोच अभी तक बनाया और भी एक कोच बनाने की प्रयास कोशिश कर रहा हूं मैं, आगे देखते क्या होता है। सेकेंड जो कोच है, ये जो सेकेंड कोच है इस कोच को बोलते हैं कि MC कोच यानी मोटर कोच। इस कोच में जो बोगी होता है बोगी में मोटर है, ठीक है, मोटर जिसमें हम दिखाने की कोशिश कर रहा हूं इसमें। यहाँ पे देखिए ये मोटर है जो कि जो बोगी होता है बोगी फ्रेम में ये इसका अटैचमेंट है। और यहाँ पे जो व्हील सेट होता है, दो व्हील सेट जहाँ पे एक्सेल के साथ मोटर एंड जो गियर होता है ये पूरा सेट रहता है। ये भी दिखाएंगे आगे। जो हर बोगी में आपको जो ट्रैक्शन सेंटर दिखाई देता है कोच में, तो जिसको पिवोट पॉइंट यानी सेंट्रल पिवोट पॉइंट भी कहा जाता है, ये जो ट्रैक्शन सेंटर है इसका भी अरेंजमेंट हम दिखाएंगे। लर्निंग हर टॉपिक में हर सीरीज में कुछ ना कुछ हम डिस्कस करेंगे। पहला जो कोच था जिसको DTC driver trailer coach and second जो कोच है इसको मोटर कोच यानी MC कोच एंड जो थर्ड कोच है जिसको हम trailer coach कहा जाता है। देखिए चार सीरीज मैंने बताया यानी नंबर ऑफ फोर सीरीज मैंने बताया, तो हर सीरीज में four plus four plus four plus four, तो नंबर थर्ड जो फर्स्ट सीरीज का जो थर्ड कोच है जिसको trailer coach, इस trailer coach में ऑब्वियसली हम पेंटोग्राफ देखेंगे। देखिए आगे कोई भी कोच में पेंटोग्राफ नहीं है, बस trailer coach में है पेंटोग्राफ, ठीक है। इस कोच में भी दो डोर है और आपको पता है वंदे भारत का डोर जो है ऑटोमेटिक सिस्टम है, बहुत ही इंटरेस्टिंग एक टॉपिक है। और यहाँ पे देखिए बोथ साइड में भी एसी इंस्टॉल किया गया है। और ये जो पेंटो है ये नया पेंटो है, कंपनी का नाम मैं डिस्क्लोज नहीं कर रहा हूँ, लेकिन पेंटो के ऊपर भी हम लोग लर्निंग लेंगे कि पेंटो ये का ये जो पेंटो है इसका सिस्टम क्या है, कितना स्पीड है आप ले सकते हैं, इसका स्टेबिलिटी क्या है, हर चीज़ हम देखेंगे, ठीक है। तो हर जो बोगी है बोगी का जो स्ट्रक्चर है ऑलमोस्ट सेम, जो मोटर कोच होता है उसमें मोटर है, जो मोटर कोच नहीं है उसमें मोटर नहीं होता है। और एक चीज़ है, ये जो कोचेस है हर कोचेस में अलग अलग कंपोनेंट्स दिखाई देता है, क्योंकि कोचेस का जो स्ट्रक्चर है वो डिफरेंट है और इसलिए जो कंपोनेंट्स है कुछ कंपोनेंट्स तो सिमिलरिटी है और कुछ आपको लगेगा कि ये एड ऑन हुआ है specifically as per the coach, coach के ऊपर बेस करके उसका रिक्वायरमेंट के हिसाब से आ, उसका जो कंपोनेंट्स है वो एड ऑन किया गया है, ठीक है। ऑलमोस्ट कुछ चीज़ सेम होगा, कुछ चीज़ डिफरेंट होगा, लेकिन बहुत कुछ सीखने का है।
आगे हम लोगों को, बट ये बस एक शुरुआत है। तो आप लोगों का इतना प्यार है तो उसमें मैंने कोशिश किया, एक प्रयास किया। सो दोस्तों थैंक यू सो मच, फिर से मिलेंगे नया टॉपिक के साथ। Till then take care, tata bye.